जय हिंद कैंडिडेट्स। तो कैंडिडेट्स इस वीडियो को इसकी बिल्कुल मत करना, क्योंकि इस वीडियो में आपको एसएसबी का पेपर कैसे होगा, एक पेपर होगा कि दो पेपर होंगे, कितने नंबर का होगा, माइनस मार्किंग होगी कि नहीं, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर कट ऑफ क्या रही थी, प्रीवियस ईयर पेपर कैसा था, कैसे क्वेश्चंस थे, क्वेश्चंस का लेवल कैसा था, यानी कि ओवरऑल एसएसबी के रिटन एग्जाम की चर्चा इस वीडियो में करने वाले हैं, डिटेल में करने वाले हैं। तो वीडियो को स्किप ना करिएगा, पूरा विजिट कीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि सबसे पहले जो इसका फेस था वो फेस वन था, और जो आप सभी ने क्या किया, क्लियर कर लिया होगा। सभी ने तो नहीं, लेकिन मैं बोलूँगा कि लगभग आप ऐसे कह सकते हैं कि 40 से 50% बच्चे फेस वन जो है क्वालिफाई हैं। 40 से 50% बच्चे जो हैं फेस वन क्वालिफाई किए हैं, बाकी ज़्यादातर फेल ही हुए हैं फेस वन में। आपको पता है फेस वन कैसे हुआ था, तो उस पर ज़्यादा डिटेल में चर्चा करने वाले नहीं हैं। हम लोग फेस टू की बात करेंगे। और अगर अभी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जल्द ही इसकी क्लासें भी शुरू होने वाली हैं। थोड़ा टाइम शेड्यूल बन नहीं पा रहा है, लेकिन जल्द ही आपको इसकी जो रिटर्न एग्जाम होने वाला है एसएसबी का, इसकी क्लासें आपको इसी चैनल पर देखने को मिलेंगी। और जो रिव्यू वगैरह रहेंगे BSF R O R M के, वो भी आपको इसी चैनल पर देखने को मिलेंगे। मेडिकल के, चाहे आर ओ आर एम हो, फायरमैन हो, सभी का इसी पर मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। देखिए सबसे पहले रिटर्न एग्जाम की बात करेंगे कि रिटर्न एग्जाम में क्या होता है कि आपको पता है आपका डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा, और जो डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा वो एक ही बार में होगा, यानी कि पूरे डेढ़ सौ क्वेश्चंस आपको एक ही बार में शेयर किए जाएंगे, एक ही बार में आपको शो होंगे। जिनमें से कुछ ऐसा सिस्टम होगा कि पचास क्वेश्चंस जो होंगे, यानी पचास क्वेश्चंस यहाँ से होंगे और सौ क्वेश्चंस जो होंगे आपके यहाँ से होंगे, यानी कि आपके टेक्निकल सब्जेक्ट से होंगे सौ क्वेश्चंस। अभी बताऊंगा टेक्निकल सब्जेक्ट का मतलब क्या है, और पचास क्वेश्चंस आपके इधर से होंगे। ये तो कंपलसरी पेपर होता है हेड कांस्टेबल के लिए। अब देखिए पचास क्वेश्चंस और तीन घंटे का पेपर होगा, यानी कि तीन घंटे यानी डेढ़ सौ मिनट में आपको करने हैं। तो तीन घंटे साठ तीन एक सौ अस्सी, यानी एक सौ अस्सी मिनट में आपको करना है डेढ़ सौ क्वेश्चन। समय बहुत है भाई, एक सौ अस्सी मिनट मिल रहे हैं, तीन घंटे का समय मिल रहा है और आपको डेढ़ सौ क्वेश्चंस करना है। आप इजी इजीली कर ले जाएंगे, कोई प्रॉब्लम आपको होने वाला नहीं है। अब क्वेश्चंस के नंबरिंग क्या रहेगी, मतलब कितने नंबर होंगे क्वेश्चंस के, मान लीजिए जर्नल के कितने क्वेश्चंस आएंगे, मैथ के क्वेश्चंस आएंगे, सब कुछ आपको इसी वीडियो में मिलेगा, उस बने रहिएगा। और पेपर टफ क्यों होने वाला है भी आपको बताऊंगा, क्योंकि इसमें जो है cut off area, cut off criteria के बारे में बताऊंगा, उससे पता चलेगा कि पेपर पास होप कर पाएंगे मैक्सिमम बच्चे या नहीं कर पाएंगे, वो भी इसके अंदाज़ा लग जाएगा। तो आपको बताते चलें कि जो जनरल नॉलेज होता है इसके आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे लगभग मान लीजिए आप दस क्वेश्चंस, इससे ज़्यादा आपको मिलने वाले नहीं है। जनरल नॉलेज के आपको दस क्वेश्चंस मिलेंगे, या हो सकता है इससे भी कमी हो, क्योंकि जनरल नॉलेज इसमें ज़्यादा मैटर नहीं करता है। बाकी आप हिंदी, रीजनिंग, मैथमेटिक्स, इसमें जो क्वेश्चंस का रेशियो होता है वो लगभग मान लीजिए बारह से होता है, बारह चक्कू अड़तालीस, ऐसे बारह तेरह क्वेश्चन सबके होते हैं। लेकिन मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चंस को ज़्यादा रखा जाता है। मैथ और रीजनिंग के जो क्वेश्चंस होते हैं वो अप्रॉक्सीमेटली तीस होते हैं। मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चंस मिला के तीस होते हैं। और जनरल इंग्लिश या हिंदी आप इसमें चूज कर सकते हैं एसएससी जीडी के तरीके से।
जनरल और हिंदी और ये सब मिला के, यानी जीके और हिंदी को मिला के ओवरऑल 20 क्वेश्चंस होते हैं। तो ये आपका 50 क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, 50 नंबर के होते हैं। अभी आपको बताऊंगा माइनस मार्किंग है कि नहीं, वो भी आपको पता चल जाएगा। उसके बाद आपका टेक्निकल सब्जेक्ट। अब रही टेक्निकल सब्जेक्ट की बात, टेक्निकल के आपके 100 नंबर, 100 क्वेश्चन होंगे 100 नंबर के, जिनमें सिर्फ आपका टेक्निकल सब्जेक्ट क्या है, पीसीएम है। तो पीसीएम में क्या होगा, फिजिक्स के सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस होंगे, सबसे ज़्यादा फिजिक्स के आप देखेंगे तो फिजिक्स के इसमें आपको कम से कम मिलेंगे, और केमिस्ट्री के कम, फिजिक्स और मैथ को मिलाकर, फिजिक्स और मैथ को मिलाकर 80 क्वेश्चंस होते हैं, 70 से 80 क्वेश्चंस फिजिक्स और मैथ को मिलाकर होते हैं 70 से 80 क्वेश्चंस होते हैं। और 20 क्वेश्चंस, लगभग 20 से 25 क्वेश्चंस या कभी कभार 30 भी क्वेश्चंस ऐसे बन जाते हैं जो केमिस्ट्री से पूछ लिए जाते हैं। यानी कि जो कम्युनिकेशन वाले हैं उनका जो सब्जेक्ट टेस्ट रहेगा या टेक्निकल सब्जेक्ट रहेगा वो क्या रहेगा, पीसीएम रहेगा। ऐसे जो भी कैंडिडेट होंगे उनका टेक्निकल सब्जेक्ट उन्हें पता होगा। टेक्निकल का मतलब होता है जो आपके पास आ, जैसे जिससे आपने फॉर्म भर रखा है, जैसे कम्युनिकेशन में पीसीएम टेक्निकल सब्जेक्ट है, यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, मैकेनिक जो डिप्लोमा वगैरह किए होंगे तो उनके इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे कुछ लोग कर रहे होंगे तो उनका वो इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्निकल सब्जेक्ट हो जाएगा। समझ में आता होगा, इतना बताने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में जो आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी वो इन्हीं डेढ़ सौ नंबर से तैयार होगी। डेढ़ सौ में किसके कितने नंबर आ रहे हैं। अब देखिए इसमें क्राइटेरिया दे रखा है कि अगर आप E W S U R ऐसे हैं तो आप 50% मार्क्स लाएंगे कम से कम, तब आपको पास की क्राइटेरिया में रखा जाएगा कि आप क्वालिफाई किए हैं। और एस सी एस टी 45%, अगर आपके इससे कम रह गए तो आप पेपर ही पास नहीं कर पाएंगे। और उसके बाद कुछ कट ऑफ भी रहेगी, यानी कि सीधे सीधे बात कहें तो 150 नंबर के पेपर में 75 नंबर तो लाना O B C E W S ex serviceman के लिए तो को कंपलसरी ही है। अब 75 नंबर भी बहुत हो जाते हैं। अरे 200 नंबर का पेपर होता है भाई BSF R O R M का, बहुत से बच्चे हैं 100 नंबर नहीं ला पाते। आप खुद समझो BSF R O R M भी तो इसी टाइप का होता है, 200 नंबर का पेपर होता है, लड़के 100 नंबर नहीं ला पाते हैं। बताओ उसमें तो ऐसा कोई क्राइटेरिया भी नहीं होता है कि 50% लाना पड़े, उसमें तो कम ही होता है, तब बच्चे इतना पास हो पाते हैं। और इसमें तो रख दिया 50%, यानी कि इसमें तो बच्चे पेपर में भी बहुत बाहर हो जाएंगे, वो तो इतनी क्राइटेरिया भी नहीं निकाल पाएंगे 50% की। दूसरी बात अगर बात की जाए उसके बाद 50% बोल दिया, लेकिन जो आपकी जो कट ऑफ रहेगी वो कम से कम लगाई जाएगी 60 से 70% पर, ठीक है, 60 से 70% पर इसकी कट ऑफ लगाई जाएगी। अगर 60% भी लगाई जाती है तो आप कर सकते हो कि 60% कट ऑफ लग रही है 150 में, तो आप पंद्रह छक्का नब्बे, समझ रहे हो, समझ में आ रहा, 90 नंबर, यानी कि 90 नंबर कम से कम कट ऑफ लगेगी, ये समझ लीजिए 90 नंबर फर्स्ट कट ऑफ लगने वाली है इसमें से। तो आपको मेहनत करना है चपक के, ये ध्यान रखिए। 90 नंबर 60% लगेगी, बोल दिया 50% लेकिन 60% इसमें कट ऑफ लगेगी।
आपकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी वो आपकी जो कॉमन टेस्ट आपका हुआ रिटन एग्जाम इसी पे तैयार की जाएगी। इसमें कुछ ट्रेड टेस्ट भी होता है, वो क्वालिफाइंग होता है, लेकिन कम्युनिकेशन वालों के लिए, यानी जो हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन है उसमें कोई ट्रेड टेस्ट नहीं देना है आपको, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। बाकी जैसे हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स है, मैकेनिक्स, वर्कशॉप, इसमें क्या है आपको ट्रेड टेस्ट देना होता है। Trade test for the post of head constable electri अच्छा इलेक्ट्रीशियन के लिए ट्रेड ट्रेड टेस्ट है, बाकी किसी के लिए नहीं है। तो आप यहाँ तक आपके समझ में आ गया आ गया होगा। वीडियो को अगर लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर उसके बाद में आपका होगा डीएमई, मतलब डिटेल्ड मेडिकल। इसमें अगर जिसको पॉइंट मिलेगा तो उसको केवल 24 घंटे दिए जाएंगे री मेडिकल के लिए, यानी आरएमई के लिए, रिव्यू मेडिकल के लिए 24 घंटे। तो आप मेडिकल के लिए भी अच्छे से तैयार रहें। और मैं आपको बताते चलूँ कि इसमें सबसे ज़्यादा आपको जो आपका टेक्निकल सब्जेक्ट है उसमें नंबर लाने हैं सबसे ज़्यादा। देखिए इसमें कैंडिडेट जो भी कैंडिडेट जो है टेक्निकल सब्जेक्ट में अच्छे नंबर लाएंगे, भले उनका ऊपर वाले में नंबर कम हो, लेकिन टेक्निकल सब्जेक्ट अगर उनका अच्छा है तो उनकी रैंक जो है बड़ी मानी जाएगी, तो उनका सिलेक्शन पहले होगा। तो कोशिश करें आप टेक्निकल सब्जेक्ट की अपनी तैयारी करके चलें अच्छे लेवल से। बाकी वो तो सिंपल ही लेवल आएगा, वो तो आप कर ही लेंगे। ट्वेल्थ लेवल का एग्जाम होने वाला है, लेकिन ट्वेल्थ लेवल अभी आपने B S F R O R M का पेपर देखा था कितना हार्ड था, तो भैया अच्छे से तैयारी कर लेना। केमिस्ट्री के लिए मैं यहाँ पर प्रिपेयर करवाऊंगा, बाकी फिजिक्स भी क्वेश्चंस आपको करवाऊंगा, बीच बीच क्वेश्चंस फिजिक्स के भी आएंगे, तो आप चैनल से जुड़े रहेगा, आपको पता चल जाएगा किस लेवल का क्वेश्चंस आते हैं। तो आपको पता चला सिलेक्शन प्रोसेस का क्या होने वाला है, ठीक है। अब बात करते हैं, तो मैंने बता दिया कि जो आपका पेपर होगा वो केवल एक ही पेपर होगा, तीन घंटे का पेपर होगा, उसी में डेढ़ सौ क्वेश्चंस होंगे। और माइनस मार्किंग की बात करते हैं कि सर माइनस मार्किंग है कि नहीं है, तो आपको बताते चलें कि इसमें कोई भी माइनस मार्किंग नहीं है, यानी कि there is no negative marking, no marking, यानी कि नो निगेटिव मार्किंग, यहाँ पर माइनस मार्किंग नहीं होने वाली है। तो आप सारे के सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करना, लेकिन जो क्राइटेरिया है पचास परसेंट का, यानी पचहत्तर नंबर तो आपको लाने होंगे पास के लिए, बाकी कट ऑफ आपकी नब्बे नंबर के आसपास लगेगी, और उसके बाद पाँच या दस नंबर और बढ़ेगा फाइनल मेरिट लिस्ट तक, ठीक है। तो इस हिसाब से आप प्रिपरेशन कर लेना, अभी से कर लो, एग्जाम जल्दी होने वाला है इसका। तो आपको समझ में आ गया। बात करते हैं प्रीवियस ईयर पेपर कैसा था। तो प्रीवियस ईयर पेपर को हल्के में नहीं लेना है। अगर आपको प्रीवियस ईयर पेपर देखना है तो एक टेस्ट बुक एप्लीकेशन है, टेस्ट बुक एप्लीकेशन, वहाँ पर आप इनरोल करिएगा, वहाँ पर प्रीवियस ईयर पेपर इसके दे रखे हैं, हेड कांस्टेबल कम्युनिकेशन अलग अलग के भी दे रखे हैं, तो आप वहाँ से प्रीवियस ईयर पेपर देख सकते हैं। वहाँ से डाउनलोड पीडीएफ नहीं होता है, किसी दिन मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा तो मैं वहाँ से करवा दूंगा, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो आप वहाँ से देख लेना। देखिए जो लेवल था पेपर का वो आप ऐसे समझे B S F R O R M पूरा लेवल है। B S F R O R M का जो लेवल होता है टेक्निकल सब्जेक्ट का वही लेवल है। और जो हमारे पास फर्स्ट पेपर होता है जिसमें पचास क्वेश्चन होते हैं उसका भी लेवल एसएससी जीडी के हिसाब से है। तो आप लोग ठीक से प्रिपरेशन करिएगा आगामी एसएससी का एग्जाम भी आ रहा है 2024 में, तो आप अगर एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं तो आपका जो फर्स्ट पेपर होगा वो वहाँ से क्लियर हो जाएगा। सेकंड पेपर आप BSF R O R M या फिर एयरफोर्स के स्टूडेंट हैं तो आप वहाँ से तैयार कर लेंगे। तो ये आपके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी होने वाली, बस थोड़ा सा मेहनत करना है, बाकी मैं आपके लिए मेहनत करूँगा, आप मुझसे जुड़े रहिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन प्रेस करके रखिएगा। तो अगर फैमिली बनी रहेगी, हम लोग एक दूसरे से कनेक्ट रहेंगे तो फिर तैयारी ऑटोमेटिक हो जाएगी। ठीक है, अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन करिएगा, वहाँ पर मेरा नंबर है, मेरा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, वहाँ से ज्वाइन होकर मुझसे बात भी कर सकते हैं, मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।